नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी का job news Adda YouTube channel में। तो दोस्तों काफ़ी टाइम हो गया कमेंट बॉक्स के अंदर एक क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहा है कि आदेश तमिल कर्ता का वर्क क्या होता है, प्लीज़ बताइए। तो गाइज इस पे वीडियो बनाने की रिक्वेस्ट आ रही थी तो इसलिए आज हमने ये वीडियो यहाँ पे बना दिया है। बट गाइज ध्यान रखिए, इस वीडियो के अंदर जो कुछ बताया गया है उसका कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन हमारे पास नहीं है कि बिल्कुल यही वर्क होता है, या फिर हमारे पास कोई प्रूफ भी नहीं है कि कोई हमारा फ्रेंड या हमारे फ्रेंड सर्कल में कोई इस जॉब पे सिलेक्ट हो जिसने हमें बता दिया हो कि आदेश तमिल कर्ता का वर्क क्या है। गाइज तो ऐसा कुछ नहीं है, जो कुछ भी हम बता रहे हैं बस अपने एक्सपीरियंस के आधार पर बता रहे हैं, ठीक है। तो गाइज आगे की वीडियो अगर आप देखना चाहो तो अच्छी बात है, अगर नहीं देखना चाहते तो आप यहीं से एग्जिट कर सकते हो, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो चलिए गाइज वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। और सबसे पहले गाइज बात करें आदेश तमिल कर्ता के वर्क की, तो गाइज पहले इसके नाम की बात कर लेते हैं कि कोर्ट के अंदर दो वैकेंसियां जो होती हैं, प्रोसेस सर्वर और पियोन, इनका इकट्ठा अनाउंस किया जाता है। जिस प्रकार पियोन को भी कई जगह अलग अलग नाम से पुकारा जाता है, कहीं सीधा चपड़ासी उसको बोला जाता है या प्यादा बोल दिया जाता है। ये गाइज अलग अलग स्टेट की लैंग्वेज होती है कि किस स्टेट में उसे किस नाम से पुकारा जाता है। तो गाइज उसी प्रकार से प्रोसेस सर्वर को शायद MP के अंदर आदेश तमिल कर्ता या Order taker के नाम से पुकारा जाता है। तो शायद गाइज इसका जो वर्क होगा वो 99% जो है प्रोसेस सर्वर के वर्क के बिल्कुल इक्वल रहेगा। इसका वर्क बिल्कुल वैसा ही होगा जैसा कि प्रोसेस सर्वर का वर्क होता है। तो गाइस यहाँ पे अगर आप प्रूफ मांगोगे तो मेरे पास प्रूफ तो बिल्कुल कुछ नहीं है, ना ही मेरे पास कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, बट एक्सपीरियंस के आधार पर मैं आपको 99% श्योर हूँ कि बिल्कुल वैसा ही वर्क होगा जो प्रोसेस सर्वर का होता है। तो गाइस प्रोसेस सर्वर का वर्क कैसा होता है? गाइस प्रोसेस सर्वर का वर्क होता है डॉक्यूमेंट से रिलेटेड, यानी कि कोर्ट के अंदर जो कुछ भी फाइलें होती है, जितनी फाइलें होती हैं उनको सप्लाई करने का काम, उनको लेकर के आने का काम रहेगा यहाँ पे आदेश तमिल कर्ता का। अब गाइज क्वेश्चन होगा कि फाइलें लानी ले जानी कहाँ पड़ती है। तो गाइज कोर्ट के अंदर जब भी किसी केस की सुनवाई चल रही होती है तो उस केस से रिलेटेड जो फाइल होती है वो जज ऑर्डर करता है आदेश तमिल कर्ता को, और आदेश तमिल कर्ता जो है उस फाइल को जज तक सप्लाई कर देता है। तो गाइज इसके बाद में जब केस खत्म होता है तो वो फाइल फिर से Order taker ही वहां से उठा करके ले आता है और जहां उसका ऑफिस होता है वहां पे वो रख देता है। तो गाइज इसी प्रकार जो केस चल रहा होता होता है उसमें दोनों पक्ष होते हैं, दोनों पक्षों की जो फाइल होती है अपनी अपनी तरफ से जो दी जाती है वो Order taker ही वहां से कलेक्ट करता है और जज के सामने वो फाइल्स रख देता है। इसके बाद में केस जब खत्म होता है गाइज तो Order taker वो फाइल जो है दोनों पक्षों को फिर से वहां सप्लाई कर देता है, यानी कि उन दोनों पक्षों को अपनी अपनी फाइल वहां पे बांट देता है। और साथ ही गाइज एक कोर्ट से दूसरे कोर्ट को जब केस रेफर किया जाता है तो वो डॉक्यूमेंट भी उस केस से रिलेटेड जो डॉक्यूमेंट होते हैं वो आदेश तमिल कर्ता ही दूसरे कोर्ट तक लेकर के जाता है। और साथ ही गाइज जब किसी के घर पे केस से रिलेटेड फाइल पहुंचानी होती है तो वो भी आदेश तमिल कर्ता ही यहाँ पे पहुंचाएगा।
और गाइज कोर्ट के अंदर आदेश तमिल कर्ता का एक प्रॉपर ऑफिस रहता है, बट जो डॉक्यूमेंट होते हैं गाइज वो इसके ऑफिस में नहीं रहते, बस उनकी लिस्ट उसके ऑफिस में रहती है, डॉक्यूमेंट किसी और जगह सेफ जगह रहते हैं जहां उनको उनके साथ जो है कोई छेड़खानी ना कर पाए, ऐसी कोई सेफ जगह डॉक्यूमेंट रखे जाते हैं। बस जो आदेश तमिल करता होता है वो तभी उन तक पहुंच सकता है जब जज उसको ऑर्डर देता है वहां तक पहुंचने का। तो गाइज इस बात का थोड़ा ध्यान रखिए। तो गाइस आदेश तमिल कर्ता के बारे में हमारा ये एक कंप्लीट एक्सपीरियंस था। अगर इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी, आपके काम आई और आपको भी लगता है कि प्रोसेस सर्वर का या फिर गाइस आदेश तमिल कर्ता का यही वर्क होता है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें। और गाइस अगर आप इस पोस्ट के लिए सिलेक्ट हो जाते हो तो अपने वर्क को जो है हमारे साथ शेयर जरूर करें, हमें बताइए कि आपका वर्क क्या होता है, ताकि हम आगे जब भी ये वैकेंसी निकले तो अपने व्यूअर को अच्छी तरीके से एक्सप्लेन कर पाएँ इसके वर्क के बारे में। तो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार।